सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज की हिंदी की क्लास में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आज हम पढ़ना और पहचानना सीखेंगे स्वर अ से अ और व्यंजन क से ज्ञ को हमारी हिंदी की पुस्तक के द्वारा। इसके साथ ही हम पेज नंबर 67 पर दिए गए दो अक्षर के शब्दों को भी पढ़ना सीखेंगे, उसको रिवाइज करेंगे। बच्चों, आज रिटर्न में मैं आपको फिर से यह लिखना सिखाऊँगी बिकॉज़ यह बहुत सारे बच्चों ने ठीक से नहीं लिखा है, आपको इसमें अभ्यास की आवश्यकता है। तो हम फिर से यह लिखेंगे और फिर हम अभ्यास करेंगे हमारी कविता तोताराम का एक्शन के द्वारा। तो चलो बच्चों, हमारी आज की हिंदी की क्लास शुरू करते हैं। बच्चों, अब बारी है हमारी हिंदी की रीडिंग करने की। तो आप अपनी हिंदी आओ पढ़ें स्वर और व्यंजन वाली बुक लेकर आओ। बच्चों, आप पेज नंबर थ्री ओपन करो। अब देखो, पढ़ो और जानो स्वर और व्यंजन। ये क्या है? अ। तो सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं स्वर। अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग और अह। तो ये है स्वर अ से लेके अह तक। हमने ये पढ़ना सीख लिया, पहचानना भी सीख लिया। अब हम व्यंजन पे आते हैं। व्यंजन का पहला अक्षर क, ख, ग, घ, अंग। दूसरी लाइन का पहला अक्षर च, छ, ज, झ, इया। बच्चों, इन्हें पहचानना बहुत ज़रूरी है। अब है ट, ठ, ड, ढ, अड़। अब आता है त, थ, द, ध और न। इसके बाद है प, फ, ब, भ और म। अब बारी है य की। ये है य, र, ल और व। अब है श श, स और ह। लास्ट लाइन है श, त्र और ज्ञ की। इस तरह से बच्चों अब आपको व्यंजन भी पहचानने हैं, ठीक है, क से लेके ज्ञ तक। तो इसका बार बार पढ़ने का अभ्यास करना है। बच्चों आप पेज नंबर 67 ओपन करो, ठीक है। अब इस पेज पे जो दो अक्षर के शब्द दिए हैं उसको हम पढ़ना सीखेंगे। देखो आप पहली लाइन, क प कप, ज प जप, त प तप, द म दम, फ ट फट, क ब कब, ज ब जब, त ब तब और च ल चल। तो ये देखो आप दो अक्षर के शब्दों को आप कैसे पढ़ना सीखोगे जब आप इन अक्षरों को पहचानोगे। समझ में आया? इसीलिए मैं आपको बार बार कह रही हूँ उनको पहचानना बहुत जरूरी है। अब हम दूसरी लाइन पे आते हैं, क और म, क म कम, इसको ऐसे पढ़ेंगे। म त मत, आ म आम, व न वन, र ख रख, क र कर, ड र डर, क ल कल और ज ल जल। इस तरह से दूसरी लाइन पढ़नी है। अब देखो, ये है ग प गप। अब हम तीसरी लाइन पे आते हैं। छ म छम, प ट पट, प थ पथ, फ न फन, क ट कट, द ब दब, ट ब टब, फ ल फल और त ल तल। तो इस तरह से हमने तीसरी लाइन भी पढ़ ली। अब चौथी लाइन का पहला अक्षर है छ म छम। तो देखो आप दो बार छ म छम हो गया। छ म छम, छ म छम, छम छम। ब म बम, थ म थम, म न मन, र ट रट, घ र घर, प र पर, क ल कल और द ल दल। इस तरह से बच्चों आपको ये पेज नंबर 67 पे दिए गए दो अक्षर के शब्दों को पढ़ना सीखना है। बच्चों आज हम फिर से यह लिखने का अभ्यास करेंगे नोटबुक में। सबसे पहले हमको आज की डेट लिखनी है। आज की डेट है थर्ड दिसंबर 2021, इस तरह से। इसके बाद बच्चों देखो आप यह कैसे लिखना है। सबसे पहले आपको ब्लू लाइन पे पेंसिल रखनी है, जो ऊपर वाली ब्लू लाइन है, और एक स्टैंडिंग लाइन बनानी है ऐसे। अब देखो आप इसके आगे उल्टा सी बना के आगे जाके फिर पीछे जाना है और नीचे से ऐसे थोड़ा सा ला के घुमा के फिर इसको इस लाइन से मिलाना है और छत लगानी है। ये बन गया यह ऐसे, ठीक है। ये इसका बिल्कुल सही शेप है, ऐसे बनाना है आपको यह। ऐसे देखो आप उल्टा सी बनाए, आगे जाके फिर पीछे आके फिर ऐसे घुमा के नीचे से लाना है थोड़ा सा और फिर इस लाइन से मिला देना है यूं। ये य। तो इस तरह से बच्चों आपको पहले स्टैंडिंग लाइन बनानी है, इसके थोड़ा सा आगे उल्टा सी बनाना है, आगे जाके पीछे जाके ऐसे इस शेप में इसको लाके मिलाना है यूं। इस तरह से हमने ये फर्स्ट लाइन फिनिश की। बिल्कुल ध्यान से देखो आप, अच्छे से आराम से ऐसे वर्क करना है। अब देखो ये जो है ये बहुत नीचे हो गया, बिल्कुल लाइन से टच हो रहा है तो ये रॉन्ग है, ऐसे नहीं लिखना है। स्टैंडिंग लाइन बनाई, उल्टा सी बनाया यूं, तो ये जो ब्लू लाइन है इससे ये ऊपर होना चाहिए, इसको टच नहीं करना है ऐसे।
तो बच्चों, इस तरह से आपको यह लिखना है आपकी हिंदी की नोटबुक में, वन पेज, सुंदर सुंदर राइटिंग में। बच्चों, इस तरह से डेट के साथ वन पेज यह लिख के आपको इसकी पिक्चर मुझे भेजनी है। बच्चों, अब बारी है हमारी कविता तोताराम का अभ्यास करने की। आपको याद है पिछली क्लास में मैंने आपको ये कविता सिखाई थी तोताराम। अब इसके, इसका अभ्यास करना बहुत जरूरी है, तो चलो फिर से बोलते हैं। सुप्रभात, मेरी कविता का शीर्षक है तोताराम। तोता बोले गंगाराम, करता सबको रोज प्रणाम। अच्छे बोल सिखाता है, सबके मन को भाता है। धन्यवाद। तो पता चला आपको ये जो तोता है बहुत ही अच्छा है, सबको अच्छी अच्छी बातें सिखाता है और ये सबको बहुत अच्छा लगता है। एक बार फिर से बोलते हैं, तोता बोले गंगा राम, करता सबको रोज प्रणाम। अच्छे बोल सिखाता है, सबके मन को भाता है। धन्यवाद। इस तरह से बच्चों आपको ये कविता याद करनी है, इसका अभ्यास करना है और इसका वीडियो बनाकर मुझे भेजना है। मैं आपसे आपकी अगली क्लास में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।